भूतों की सच्ची कहानी में आप सभी का स्वागत है। तंत्र मंत्र भूत प्रेत पिचास राक्षस ब्रह्मडाकनी डाकनी, गांव में तरह तरह की घटनाएं घटती है। गांव में तरह तरह की बातें चलती है। गांव में तरह तरह की कहानियां बनती है। गांव में ही ज्यादा करके कहानियां बनती हैं और इस कहानी में कुछ लॉजिक होता है तो कुछ मैजिक होता है, और कहीं कहीं तो ना लॉजिक होते हैं और ना मैजिक होते हैं। हम आपको कहानी सुनाएंगे सच्ची घटना पे आधारित। अगर आपके पास कोई कहानी है तो हमें लिखकर आप बता सकते हैं। हम आपकी तस्वीर के साथ आपकी कहानी लोगों को सुनाएंगे। लोगों को अगर आपकी कहानी पसंद आ गई तो जितने भी लोग हैं वह आपकी कहानी पर जितना ज्यादा कमेंट करेंगे, जितना अच्छा लगेगा, हम आपको एक गिफ्ट सरप्राइज देंगे। अगर आपकी कहानी अच्छी लगी तो कहानी सुनाओ और गिफ्ट पाओ। हम आपकी कहानी सुनाएंगे, सुनानी आपकी नहीं, हमारी कहानी सिर्फ आपको सुननी है। कैसी लगी उस पर कमेंट करनी है। यह कहानी है एक बरगद के पेड़ की भूत की। आइए, यह कहानी हमें सुरेंद्र जी ने भेजा है। सुरेंद्र जी, आपकी कहानी हम लोगों को सुना रहे हैं। सच्ची कहानी है, दिल थाम कर सुनिएगा। अच्छा लगे तो कमेंट करिएगा, लाइक अवश्य करिएगा। एक गांव में एक फील्ड था, एक फील्ड यानी कि एक ग्राउंड था। ग्राउंड के पास में ही एक बरगद का पेड़ था। वहीं पर कहीं से घूमते घूमते घुमंतु भूटिया लोग आकर रहने लगे, यानी कि नट बखो जो साइकिल पर कुछ सामान लेकर जाते हैं, वह लोग वहां पर आकर रहने लगे, मुर्गा आदि पालन करते हैं। तो वो लोग आपस में खूब खुशहाल रहते थे। खुशहाल रहने के साथ साथ वो खेलकूद भी करते थे। तो उन लोगों ने एक खेल प्रारंभ किया, कबड्डी का। वो लोग कबड्डी खेलते थे सांझ के समय में, तो आपस में कबड्डी खेलने लगे। कबड्डी खेलते खेलते शाम हो गई थी और बहुत शाम हो गई थी, और एक दूसरे के साथ वो इतना उलझ गए, झगड़ा हो गया और एक का उसमें पैर टूट गया और ज्यादा चोटें आ गई। ज्यादा चोटें आ गई। अस्पताल गांव से बहुत दूर होता है। अस्पताल ले जाते समय उसकी मृत्यु हो गई। सब लोग नट बखो तो यहां से चले गए, सब कुछ नॉर्मल था। लेकिन धीरे धीरे अफवाह फैलने लगी। किसी ने कहा वहां भूत देखा गया, भूत देखा गया। बहुत लोग विश्वास करते थे, बहुत लोग नहीं विश्वास करते थे। कुछ लोग मजाक में उड़ाते थे, कुछ लोग बोलते थे नहीं यार हमने देखा है भूत वहां होता है था। ऐसा बहुत लोग चलते रहा बहुत दिन तक कहानी। एक दिन एक बहुत भयानक घटना घटी। एक रात एक दूसरे किसी गांव से वहां पर लोग आए। रात एक ही आदमी था, कोई काम था, वो गांव में आना चाहता था, वो गांव में आया।
उसे उस फ़ील्ड होकर ही गुजरना था, उस ग्राउंड से ही गुजरना था। तो ग्राउंड से जब वो गुजरने लगा तो उसे एक बरगद के पेड़ के नीचे एक बंदा बैठा दिखाई दिया। रात्रि का समय था, सोचा रात्रि में इस प्रकार के बंदे यहाँ बैठकर क्या कर रहे हैं। वो सोचा पूछना अच्छी बात नहीं, मैं निकल जाता हूँ। परंतु वो बंदा उसकी तरफ़ लपक लिया जो बैठा हुआ था। वो रुक गया। वो बंदा नज़दीक आकर थोड़ी सी दूरी पर उससे बोला, आपके पास खैनी है तंबाकू? उसने बोला हाँ है। तो बोला, मुझे चाहिए, मुझे दो तंबाकू। तो उसने उसे खैनी निकाल कर दे दी। खैनी बनाया। खैनी खाने के बाद उसने कहा कि आप हमारे साथ कबड्डी खेलो। वो समझ गया। अफवाह फैल गई थी, दूर तक फैली हुई थी। लोग समझ गए कि यह वही भूत है। उसने इनकार कर दिया, मुझे कबड्डी नहीं खेलनी। अब वो जिद पे अड़ गया, कबड्डी खेल लो तो ही जाने दूँगा, अन्यथा मैं आपको मार दूँगा। मरता क्या ना करता, बेचारा कबड्डी खेलने के लिए राज़ी हो गया। दोनों खूब कबड्डी खेले। पहले तो शुरुआत में मज़ा आया, दोनों खूब कबड्डी खेले, कोई परेशानी नहीं थी। जब कुछ क्षण बीता तो उसने उसे उठा के पटक दिया ज़ोर से। उसमें उसका एक पैर टूट गया, चोटें आई। रात भर वह कराहता रहा वहीं, मृत्यु की भीख माँगता रहा, कराहता रहा। सुबह जब लोग वहाँ पे गुजरे तो देखे कि वो आदमी कड़ाह रहा है। उसे सब उठाकर अस्पताल ले गए आनंद फानंद। अस्पताल में उसका इलाज हुआ, आदमी तो बच गया, परंतु उसने जो कहानी सुनाई सबको चकित कर दिया। सभी को विश्वास होने लगा कि नहीं, यहाँ तो कुछ अलौकिक घटना हो रही है। लोगों ने पंडित साधु को बुलाया। साधु पंडित ने भी कह दिया हाँ यहाँ पे कुछ बुरी शक्ति का आगमन है। उन्होंने वहाँ पे पूजा पाठ प्रारंभ कर दिया। यज्ञ चले, हवन चले कई दिनों तक। सब कुछ होने के उपरांत पंडितों ने घोषणा कर दी, पुजारियों ने घोषणा कर दी कि भैया अब ये शांत हो गया है, यहाँ पे कोई ऐसी समस्या नहीं है, अब आप आराम से यहाँ पे खेल कूद सकते हो, गुजर सकते हो, कोई समस्या नहीं, एक मंदिर बना दिया गया। अब वहाँ पर लोग बच्चे क्रिकेट खेलते हैं, घूमते हैं, अब वहाँ से रास्ता हो गया, जाते आते हैं, कोई समस्या नहीं, सब जाते हैं, सब ठीक हो गया। कहानी आपको कैसी लगी? आप अवश्य कमेंट करिएगा। मैंने कहानी सुनाई है, आपकी कहानी भी मैं सुनाऊँगा। आप कमेंट में कहानी लिख सकते हैं, अपनी पूरी सही कहानी होनी चाहिए। अगर आपकी कहानी सच होती है तो आपको एक गिफ्ट मिलेगा, आपको आपका गिफ्ट आपके घर पर पहुँचा दिया जाएगा। परंतु कहानी सच्ची होनी चाहिए, कमेंट आनी चाहिए आपके कहानी पर, और आपकी कहानी अच्छी लगनी चाहिए। और लोग क्या कमेंट करते हैं, अच्छा कमेंट आता है तो अच्छी सरप्राइज मिलेगी, बुरा कमेंट आएगा तो भी टेंशन ना लें, सरप्राइज तो आपको मिलेगा।